इस फिल्म की शुरुआत तीन लोगों के परिवार से होती है। एक बड़े जर्मन शहर से एक छोटे गांव में बसने जा रहे होते हैं। उस परिवार में एक सिंगल मदर सबीन और उसके बच्चे एडी और हेनरिक होते हैं, जो उनके नए घर गेराल रॉकल से लेते हैं और वो उनके नए घर में ले ले जाता है। और वहाँ हेनरिक ऊपर दीवार पर एक फैमिली फ़ोटो देखता है जो पहले उस घर में मर चुके होते हैं। पर जाने वाले डोर पर नमक से बॉर्डर लाइन देखता है। तो यहाँ गेराल कहता है कि अगर घर में कोई भूत छिपे है तो ये लाइन उसकी सुरक्षा करेगा, बट ये लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। और गाइस यहाँ घर देखने में एक हॉन्टेड और क्लासिक लुक देता है। पड़ोसी खिड़की से उन लोगों पर झांकती रहती है और फिर यहाँ एडी इस नमक की लाइन से खिलवाड़ करता है। तो वहाँ से जा रहा होता है तो इतने में पीछे से इसको आवाज़ सुनाई देती है, तो वहाँ डर के मारे वहाँ से चले जाता है। और फिर रात को एडी स्लीप वॉकिंग करता है। वो हेनरिक के रूम पर आकर दीवार पर कुछ लिखता रहता है और उसको देख के हेनरिक डर जाता है और उसकी आंखें अजीब होते हैं। दूसरे दिन एडी और हेनरिक मिलकर गांव को देखने जाते हैं। तो वहां पर गांव पे दो लोगों का इंट्रोडक्शन होता है, वो दोस्त इसके बन जाते हैं। एक का नाम फ्रेडरिच होता है और एक का नाम ईदा होता है। तो यहाँ फ्रिट्ज हेनरिच से कहता है वो घर भूतों का घर है और उस घर में पहले अमेला पोल्समैन और उसके बच्चे राल्फ और रोलैंड पोल्समैन रहते थे। तो फ्रिट्ज ये भी कहता है कि लोकल न्यूज़ के मुताबिक उस घर की मालकिन एक साइकोपाथ है और वो उनके बच्चों को जहर मशरूम के मिलाकर उनको मार देती है। बच्चों की लाशें उस घर के सामने ही दफनाया जाता है। तो यहाँ हेनरिक कहता है कि एडी गोबी लिखा है दीवार पर। तो यहाँ फ्रिट्ज कहता है कि इसका मतलब है मशरूम। तो यहाँ उस राज को जानने के लिए इन चारों मिलकर एक सीन को अरेंज करते हैं ताकि वो उन भूतों से बात कर सकें। और फिर यहाँ एडी के बॉडी में उस बच्चे का भूत आ जाता है और उनको एटिक पर लेकर जाता है। तो वहाँ पर एक बुक जिस पर गोबे लिखा हुआ होता है वो मिलती है और फिर इस पर टेप और डायरी भी रहती है जो साफ-साफ बता देती है पोल्समैन की फैमिली एक जो हाउसमेट उनके घर की पड़ोसन होती है वो उसके साथ अफेयर में रहता है। मरे हुए लोग रिवेंज लेना चाहते हैं। तो यहाँ हेनरिक और फ्रिज और ईदा सोचते हैं कि इस मर्डर को उस नेबर ने किया होगा। तो यहाँ उस राज को जानने के लिए तीनों मिलकर उस पड़ोसन के घर पर जाते हैं। तो वहाँ वो पड़ोसन साफ-साफ कह देती है कि मैं पोल्समैन के घर में नौकरानी थी और ये भी कहती है कि मैंने उन बच्चों के मर्डर से पहले मैंने जॉब छोड़ दिया था।
और फिर हेनरिक एक औरत को रात को देखता है हुडी पहनकर कुछ फूलों को उन बच्चों के सिमेट्री पर रखते हुए देखता है। तो ये हेनरिक उस औरत के कार में बैठ जाता है ताकि उसका फॉलो कर सके और उस औरत के घर में घुस जाता है। तो वहाँ पर मिस्टर पोल्समैन के लव लेटर जो इसके नाम पर लिखा हुआ होता है, ये असल में मिस्टर पोल्समैन की फैमिली की दूसरी नौकरानी होती है। और ये पता चलता है कि ये गेराल्ड रॉकल की माँ है जो पो, मिस्टर पोल्समैन के अफेयर में रहती है। और ये ईदा और हेनरिक जान लेते हैं। तभी यहाँ गेराल्ड रॉक्स आता है और वो उनको मारने के लिए पीछा करता है। तो तभी ये एक केव में घुस जाते हैं और वहाँ पर फंस जाते हैं। तो यहाँ हेनरिक ईदा को बचा लेता है और उसको मदद लाने के लिए बाहर भेज देता है। तो यहाँ ईदा पुलिस की मदद लेकर हेनरिक को बचा लेती है और वो उस औरत को और और गेराल्ड रॉक्स को अरेस्ट करवा देते हैं। तभी यहाँ वो औरत कहती है कि मैं उन बच्चों को मारना नहीं चाहती थी, सिर्फ मिसेस पोल्समैन को मारना चाहती थी। तो खैर यहाँ पर इस औरत को जेल भेज दिया जाता है और इस तरह मिस्टर पोल्समैन की फैमिली के भूत को शांति मिलती है और वो मिस्ट्री सॉल्व हो जाती है। तो गाइस ये रही कहानी। तो the strange house की कहानी आपको कैसी लगी? तो फिर मुलाकात होगी अगली मूवी पर। धन्यवाद।